हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल राज एजुकेशन हेल्प में सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको इस थंबनेल में दिखाई दे रहा है, जो राजस्थान ड्राइवर भर्ती है उसके संबंध में जो रेडिएटर हमारा इंजन का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है और वाहन के रोड साइड मरम्मत में ये इंजन की बहुत ही शीतलन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। और रेडिएटर से जो हमारा टॉपिक है उसमें बहुत से प्रश्न है वो पूछे जा सकते हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है, हम रेडिएटर पर जो संक्षिप्त जानकारी लेते हुए इस, इसके जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको हल करने जा रहे हैं। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम जो जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है उनको संपूर्ण जानकारी पूर्ण व्याख्या के साथ में जानेंगे। प्रत्येक प्रश्न है उसको एकदम अच्छे से समझते जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना नहीं भूलें दोस्तों। तो साथियों शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले है शीतलन प्रणाली। यह इंजन के लगातार कार्य करने से इंजन गर्म हो जाता है, तो शीतलक इंजन को ठंडा करने का काम करता है। सबसे पहली बात, ये प्रश्न आ सकता है कि शीतलन प्रणाली का कार्य होता है इंजन को ठंडा करना तथा इंजन एक का एक निश्चित तापमान बना रहे को सुनिश्चित करता है। दूसरी बात, शीतलन प्रणाली है वो क्या करती है, इंजन को एक निश्चित तापमान पर बनाए रखने का काम भी करती है कि उसका एक क्या है, एक निर्धारित तापमान ही, न तो ज़्यादा कम हो न ज़्यादा अधिक हो। अगर इंजन में शीतलन प्रणाली नहीं होगी तो उसमें इग्निशन, डेटोनेशन, नॉकिंग की प्रक्रिया या ये नामक दोष हो सकते हैं दोस्तों। अगर इंजन में जो शीतलन है या जो रेडिएटर है या कूलेंट का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो क्या हो सकता है, इग्निशन, सॉरी यहाँ प्री इग्निशन होगा, पूर्व प्रज्वलन है जो ईंधन का। डेटोनेशन, डेटोनेशन पेट्रोल इंजन में जो नॉकिंग की प्रक्रिया होती है उसे कहते हैं, और नॉकिंग की प्रक्रिया डीजल इंजन में खट-खट की आवाज़ का आना होता है दोस्तों। तो इस प्रकार ये जो तीन दोष है आपके सामने मैंने लिखे हैं, इनके अलावा भी दोष हो सकते हैं जो शीतलन प्रणाली के अभाव में या रेडिएटर के खराब हो जाने से हो सकते हैं दोस्तों। आगे देखते हैं, शीतलन प्रणाली दो प्रकार की होती है दोस्तों। आप जैसा कि देख रहे हैं, नंबर एक है वाटर कूलिंग, इसमें रेडिएटर लगा होता है। नंबर दो है एयर कूलिंग, इसमें इंजन पर फिन्स बनाए जाते हैं। दोस्तों मैंने पहले वीडियो में भी काफ़ी बार बता दिया फिन्स क्या होते हैं। मोटरसाइकिल का आप इंजन ले सकते हैं जिसके ऊपर खांचे बने होते हैं, मतलब पतली पतली धारें सी होती है जो हवा को रोकने का काम करती है। और ये फिन्स क्या कर सकते हैं, ये जो वायु है उसका क्षेत्रफल इंजन के आसपास बढ़ा देते हैं ताकि जो इंजन के संपर्क में ज़्यादा वायु आएगी तो वो वायु के द्वारा या एयर के द्वारा, हवा के द्वारा ठंडा हो जाएगा। आगे बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों, आप ये ध्यान रखना कि वाटर कूलिंग में रेडिएटर होता है और एयर कूलिंग में फिन्स होते हैं। यही सबसे महत्वपूर्ण बात है, वो आपको यहाँ याद रखनी है कि एयर कूलिंग है तो फिन्स होंगे और वाटर कूलिंग है तो रेडिएटर होगा। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, अब है कूलेंट। आप सबको पता है जो वाटर कूलिंग होते हैं, वाटर कूलिंग शीतलन प्रणाली होती है, इसमें पानी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें एक कूलेंट की भी व्यवस्था होती है। कूलेंट एक प्रकार का पदार्थ है जिस जो कि बिना पानी के इंजन को ठंडा करने का काम करता है, मतलब इंजन के जो भाग है उनको ठंडा करने का काम करता है। तो ये क्या करता है, पानी से ठंडी होने वाली इंजन में आजकल पानी की जगह कूलेंट का यानी शीतलक का प्रयोग किया जाता है, जिसे शीतलक हिंदी में कूलेंट अंग्रेजी में कहते हैं। यह शीतलक डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन दोनों के लिए अलग-अलग होता है। बहुत अच्छी बात है जो आप सबको यहाँ स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए कि ये जो कूलेंट है डीजल और पेट्रोल के लिए अलग अलग होता है। अब देखते हैं कि अलग-अलग कौन-कौन से होते हैं। तो आपके सामने सबसे ऊपर है डीजल इंजन। डीजल इंजन जो कूलेंट होता है ये क्या होता है, ये कास्ट आयरन का बनाया जाता है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तथा इसका रंग है वो हरा होता है। सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों आप ध्यान रखना कि कूलेंट का रंग है वो डीजल इंजन के लिए हरा होता है और ये कास्ट आयरन से बनाया जाता है। जो बनाया जाता है उसमें कास्ट आयरन के तत्व मिलाए जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें नंबर दो डी पेट्रोल इंजन के लिए, तो पेट्रोल इंजन के लिए जो कूलेंट है वो एल्यूमिनियम से बनाया जाता है तथा इसका रंग कैसा होता है दोस्तों, पीला। सबसे महत्वपूर्ण है, मैं आपसे चाहूँगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, अपनी कॉपी में लिख लें कि जो डीजल इंजन है, पेट्रोल इंजन है, इन दोनों के लिए जो कूलेंट है वो अलग-अलग होता है तथा इनका बनाने का जो तरीका है, रंग है, वो भी अलग-अलग होता है। ज़्यादा समय ज़ाया नहीं करते हुए दोस्तों, मुझे पूरा पता है थोड़ा समय तो लगता है, लेकिन हम प्रत्येक चीज़ वो समझते जाएंगे। आगे चलते हैं दोस्तों। अब है शीतलन प्रणाली के मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं। दोस्तों आप सबको पता है जो शीतलन प्रणाली है, एक सेकेंड, जो शीतलन प्रणाली है आपके सामने, इसके भाग कौन-कौन से होते हैं। तो इसमें सबसे पहला भाग है रेडिएटर होता है। इसमें दाब टोपी जो उसको ढकने ढकने का काम करती है, जो प्रेशर कैप या एक्सटेंशन टैंक कहलाती है। एक ताप स्थायी मतलब दो जो थर्मोस्टेट होता है, थर्मोस्टेट क्या है, एक बाईपास रेडिएटर में दो सिस्टम होते हैं, एक तो होती है परमानेंट जो रेडिएटर काम करता है उस टाइप से, एक होता है बाईपास सिस्टम। बाईपास सिस्टम में अगर इंजन का जो तापमान है ज़्यादा बढ़ जाता है तो थर्मोस्टेट वाल्व ओपन हो जाता है और इंजन का जो तापमान है उसको स्थायी रखने का काम करता है। स्थायी तापमान रखने के लिए थर्मोस्टेट नामक ये लगा रहता है। आगे शीतक पंप है, कूलेंट का जो पंप है, पंखा है, रेडिएटर होज है, वाटर पंप है, वाटर जैकेट है, जो कि सिलेंडर हेड में या सिलेंडर के चारों ओर दिशाओं में लगा हुआ होता है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि जो शीतलन प्रणाली है उसके कौन-कौन से भाग हैं दोस्तों। बहुत ही अच्छा ये टॉपिक है आपके सामने मैंने रखा है। अब दोस्तों शुरू करते हैं जो हमारी शीतलन प्रणाली है, इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न है वो कौन-कौन से हैं, उनको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन, क्योंकि सबकी डिमांड है कि श्रीमान हमें केवल ऑब्जेक्टिव चाहिए, तो दोस्तों मैं आपके लिए वही कर रहा हूँ, आपके लिए केवल और केवल ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है वो लेकर आया हूँ दोस्तों। तो दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है, थर्मोस्टेट को कूलिंग सिस्टम में सामान्यतः सामान्यतः के मध्य लगाया जाता है। नंबर एक है, हेडर होज और रेडिएटर के मध्य, रेडिएटर और बॉटम होज, बॉटम होज और engine water jacket, engine water jacket और हेडर होज। तो दोस्तों जो सबसे पहला ऑप्शन है, प्रश्न है हमारा, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, इंजन वाटर जैकेट और हेडर होज के मध्य। जो इंजन वाटर जैकेट होते हैं ये दोस्तों इन जो इंजन का भाग होता है सिलेंडर, इसके साइड में लगा हुआ होता है दोस्तों। और ये थर्मोस्टेट है वो कहाँ लगाया जाता है? थर्मोस्टेट को जो रेडिएटर और इंजन के अंदर जो जैकेट होते हैं, जैकेट कहते हैं जो पानी के लिए जो मार्ग बना होता है, इन दोनों के मध्य थर्मोस्टेट काम में लिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, रेडिएटर ट्यूब्स बनाई जाती है सामान्यतः रे, जो रेडिएटर ट्यूब्स है वो किसकी बनाई जाती है? नंबर एक है स्टील की, पीतल की, कास्ट आयरन की, प्लास्टिक की। प्रश्न संख्या दो है, इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों पीतल की। दोस्तों आप सबको पता है स्टील, कास्ट आयरन ये सब क्या है, ये जंग लगने वाले होते हैं। प्लास्टिक क्या है, उतना मजबूत नहीं होता, तो इसलिए पीतल की बनाई जाती है, पीतल या तांबे की बनाई भी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, इनमें से किसका रेडिएटर आकार में छोटा होता है? Petrol engine, diesel engine, A और बी दोनों उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों प्रश्न संख्या पाँच है हमारा, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? पेट्रोल इंजन होता है, इसका जो रेडिएटर होता है वो क्या होता है, छोटा होता है दोस्तों। हम इसको थोड़ा फास्ट करेंगे क्योंकि समय ज़्यादा लग रहा है दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, आमतौर पर रेडिएटर से बनाए जाते हैं, किसके बनाए जाते हैं? नंबर एक है पीतल और तांबा, लोहा, चांदी, एल्यूमिनियम। तो दोस्तों जो आमतौर पर रेडिएटर बनाए जाते हैं किसके बनाए जाते हैं? पीतल और तांबे के। इसका ऑप्शन नंबर एक है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आप देख सकते हैं इसमें चित्र में चित्र में कौन से प्रकार का कूलिंग सिस्टम का प्रयोग हो रहा है। दोस्तों जी चित्र में जो कूलिंग सिस्टम है इस वो कौन सा प्रकार है, तो आपको ये बताना है। ऑप्शन नंबर एक है direct cooling system, indirect cooling system, thermosiphon system और फोर्स फीड सिस्टम। तो दोस्तों इसका प्रश्न को जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, थर्मोसाइफन सिस्टम। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रश्न संख्या हमारा आठ है कि सिलेंडर ब्लॉक या हेड के किस तरफ पानी का पंप मडा होता है। जो सिलेंडर हेड होता है तो इसके किस तरफ है वो जो पानी का जो पंप है उसका जो एक एक साइड का जो छोर है उसको लगाया जाता है। तो नंबर एक है रियर, फ्लाईव्हील, रेडिएटर, फ्रंट। तो ये कहाँ हो जाएगा दोस्तों, फ्रंट में। ऑप्शन नंबर डी है वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, कौन से प्रकार के रेडिएटर कोर में अधिक संख्या वाले व्यक्तिगत हवा के सेल्स दिए जाते हैं जो चारों ओर से पानी से घिरे होते हैं? नंबर एक है tubular core, cellular core, pipe core, split core. तो दोस्तों प्रश्न संख्या नौ है, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सेल्यूलर कोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। रेडिएटर फैन कंट्रोल सिस्टम में रेडिएटर मोटर पंखा कितने तापमान पर चालू होता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों। अट्ठानवे डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे, निन्यानवे तिरानवे डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे, निन्यानवे डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे और सौ डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे। तो दोस्तों इसका जो तापमान होता है वो कितना होता है दोस्तों? अट्ठानवे डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे है वो रेडिएटर पंखा क्या होता है, चालू हो जाता है तापमान पर। अब आगे है, क्योंकि अगर तापमान कम रहता है तो क्या होगा, उसकी आवश्यकता नहीं होती है। आगे है, पानी के इंजन होते हैं air cooled, water cooled, oil cooled, force conventional cooled. एकदम इजी प्रश्न है दोस्तों। ये क्या होता है, पानी के इंजन वाटर कूल्ड। तो इस प्रश्न का दोस्तों उत्तर क्या हो जाएगा, वाटर कूल्ड। अगला प्रश्न है हमारे सामने, चित्र का नाम बताओ, चित्र में जो है वो क्या है दोस्तों बताइए। वाटर कूलेंट तापमान, इंजन ऑयल तापमान, ट्रांसमिशन ऑयल तापमान, एग्जॉस्ट गैस तापमान। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ सी सिंबल दिखाई दे रहा है, तो सी से कूलेंट। तो ये तो इस दोस्तों इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, जो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा वाटर कूलेंट तापमान है उसको बता रहा है दोस्तों। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। आगे है प्रश्न संख्या तेरह, दिए गए चित्र में किस प्रकार की कूलिंग के सिस्टम का उपयोग किया गया है? नंबर एक है direct cooling system, indirect cooling system, thermosiphon system, force feed system. जो प्रश्न संख्या तेरह है दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, डायरेक्ट कूलिंग सिस्टम। आप दोस्तों आपको पता है इसमें बाहर देखो फिन्स लगे हुए हैं और यहाँ पास में पानी के लिए भी स्थान रिक्त किया हुआ है। दोस्तों आगे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वाटर पंप कौन से बल के द्वारा पानी को इंजन में ब्लॉक में भेजता है? नंबर एक है सेंट्रीपिटल, सेंट्रीफ्यूगल, प्रेशराइज्ड, कंप्रेसर। तो दोस्तों इसका जो सही एक विकल्प क्या हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के द्वारा। सेंट्रीफ्यूगल एक ऐसा फोर्स है जिसके द्वारा इंजन में पानी को भेजा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, किस प्रकार के रेडिएटर कोर में पानी ट्यूब द्वारा बहता है? जो पानी है वो ट्यूब के द्वारा, जो प्ला इस रबड़ की बनी होती है। तो दोस्तों ये ट्यूबलर कोर में, सेल्यूलर कोर में, पाइप कोर में और स्प्लिट कोर में। दोस्तों जो प्रश्न संख्या पंद्रह इसका सही उत्तर हो जाएगा ट्यूबलर कोर में। जो ट्यूब द्वारा पानी भेजा जाता है कौन सा होता है, ट्यूबलर। तो ट्यूब से ट्यूबलर हो गया दोस्तों, एकदम इजी प्रश्न है। कौन सा सिस्टम, प्रश्न संख्या सोलह है, कौन सा सिस्टम शीतलन की कार्यवाही को नियंत्रित करता है? Fuel injection control system, radiator fan control system, fuel pump control system. Number चार है इग्निशन कंट्रोल सिस्टम। प्रश्न संख्या जो सोलह है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, radiator fan control system, option number B है करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या सत्रह, कूलिंग सिस्टम का प्रयोग न करने से इंजन में कौन सा दोष आ सकता है? प्री इग्निशन, नॉकिंग, डेटोनेशन, उपरोक्त सभी, ये सभी दोस्त आ सक दोष आ सकते हैं। प्री इग्निशन समय से पहले पूर्व है वो ईंधन का जलना, नॉकिंग यानी खटखट की आवाज़, डेटोनेशन पेट्रोल इंजन में नॉकिंग की जो समस्या होती है उसे डेटोनेशन कहते हैं दोस्तों। आगे देखते हैं, अठारह नंबर प्रश्न, सिलेंडर के चारों ओर एयर फिन्स बने होने से क्या होता है? हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, हवा का क्षेत्रफल कम हो जाता है, सिलेंडर तक हवा नहीं पहुंच पाती, उपरोक्त में से कोई नहीं। जो मोटरसाइकिल का इंजन है इसके बाहर जो धारियां बनी होती है तो वो होती है फिन्स। फिन्स क्या काम करते हैं? ये एयर कूल्ड इंजन में लगे होते हैं फिन्स, और ये फिन्स काम करते हैं हवा का क्षेत्रफल बढ़ाने का। दोस्तों ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या उन्नीस, वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर ब्लॉक व सिलेंडर हेड में बने होते हैं hole, taper fins, water jacket, उपरोक्त में कोई नहीं। दोस्तों मैंने अभी जो कूलिंग सिस्टम के भाग बताए उनमें में से मैंने आपको वाटर जैकेट बताया था। ये वाटर जैकेट मतलब जो सिलेंडर हेड हेड होता है या ब्लॉक होता है उसमें नली सी बनी होती है चारों दिशाओं में, जहाँ पिस्टन गति करता है उसके चारों ओर क्या होती है, नली सी बनी होती है जिसमें से होकर पानी है वो गुजरता है और इंजन को ठंडा करने का काम करता है। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा सी, वाटर जैकेट। अगला प्रश्न देख, अगला प्रश्न हमारा, इंजन का तापमान सामान्य रहना चाहिए, इस कथन से अभिप्राय है। स्नेहन प्रणाली का प्रयोग करके इंजन का तापमान सामान्य बनाया जाता है, शीतलन प्रणाली का प्रयोग करके इंजन का तापमान बनाया जाता है, वायु के द्वारा इंजन को ठंडा नहीं किया जा सकता, उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या बीस है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर दो, शीतलन प्रणाली का प्रयोग करके इंजन का तापमान बनाया जाता है। दोस्तों आप सबको पता होगा जो स्नेहन प्रणाली होती है वो क्या काम करती है, ये भी एक प्रकार ये इंजन ऑयल है, लुब्रिकेशन ऑयल कहते हैं जिसे, लुब्रिकेट। ये इंजन को, ये इंजन के पार्ट्स को ठंडा करने का काम करता है। ये भी एक प्रकार का क्या है, शीतलन, शीतलक का काम करता है दोस्तों। इंजन स्नेहन प्रणाली है वो भी, ये शीतलन प्रणाली है वो स्नेहन प्रणाली होती है, जिन्हें स्नेहन प्रणाली को अंग्रेजी में लुब्रिकेशन प्रोसेस कहते हैं और शीतलन प्रणाली को कूलेंट प्रोसेस कहते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं हम दोस्तों, प्रश्न संख्या इक्कीस है हमारा, शीतलन प्रणाली की वलकृत जल शीतलन प्रणाली में तांबे की नलियां किसकी सहायता से ठंडी होती है? नंबर एक जल द्वारा, वायु द्वारा, जल एवं वायु द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या जो इक्कीस है हमारा, इक्कीस का उत्तर क्या हो जाएगा दोनों दोस्तों? वायु के द्वारा। जो तांबे की नलियां होती है वो किसके द्वारा ठंडी होती है? वायु के द्वारा, क्योंकि दोस्तों तांबे की जो नलियां होती है इनमें से होकर पानी बहता है, तो पानी की वजह से ये तांबे की जो नलियां गर्म हो रही है। आप समझ रहे हो दोस्तों, आप कहोगे जल द्वारा, दोस्तों ये गलत होगा दोस्तों। आप बताओ इंजन के पार्ट्स गर्म हो रहे हैं, इंजन को ठंडा करने के लिए हम किसका इस्तेमाल कर रहे हैं? रेडिएटर में। रेडिएटर में जो नलियां बनी होती है वो तांबे और पीतल की है, और इसमें पानी गर्म, पानी ठंडा पानी डालते हैं। ये पानी ठंडा पानी है वो क्या काम करता है? इंजन को ठंडा करने का काम करता है। तो ये अगर पानी स्वयं गर्म हो गया तो ये नलियां भी क्या हो जाएंगी, तांबे की नलियां ये भी गर्म हो जाएगी। तो इनको कौन ठंडा करेगा? तो पानी तो स्वयं कर नहीं सकता, क्योंकि ये तो पानी की वजह से ही क्या हुई है, गर्म हुई है। तो जो एयर है या वायु है, वायु की वजह से ये क्या होती रहेंगी, ठंडी होती रहेंगी दोस्तों, बाहर से जो वायु मिलेगी। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, आज का डे ऑफ क्वेश्चन मान सकते हैं इसको। बहुत ही मतलब इजी प्रश्न है, बहुत ही हार्ड प्रश्न है, समझना आपको, प्रत्येक चीज़ को आपको समझते जाना दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है कि जो तांबे की नलियां होती है रेडिएटर में किसके द्वारा होती है, वायु के द्वारा ठंडी होती है दोस्तों।
न किया, ये भी गलत होगा और ये भी गलत होगा, क्योंकि ये जो जल है, जल तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि जल के कारण ही तो ये क्या हो रही है, गर्म हो रही है। आगे नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। रेडिएटर में तांबे व पीतल की पतली पाइप लगाई जाती है क्योंकि सस्ती होती है, उष्मा स्थानांतरण धीरे होता है, उष्मा स्थानांतरण जल्दी होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। उष्मा का स्थानांतरण क्योंकि आप सबको पता है, क्योंकि पानी है वो इंजन को ठंडा करेगा तो पानी स्वयं गर्म हो जाएगा, पानी स्वयं गर्म होगा तो पाइपें गर्म हो जाएगी। ये पतली पाइपें हो, होती है जो किसकी होती है, तांबे और पीतल की, तो ये स्वयं ठंडा जल्दी हो ऐसी धातु की बनाई जानी चाहिए। तो ये क्या करती हैं, उष्मा का स्थानांतरण जल्दी करती है, मतलब अपने में से उष्मा है उसको निकाल देती है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये भी दोस्तों, मोस्ट है, इसको भी मैं मोस्ट करता हूँ, इससे पहले वाला भी बहुत मोस्ट था दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, वाटर कूलिंग सिस्टम में पानी को किस प्रकार ठंडा किया जाता है? फिन्स द्वारा, रेडिएटर द्वारा, वाटर जैकेट द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या जो तेईस है कि जो वाटर कूलिंग सिस्टम है इसमें जो पानी, पानी को किस प्रकार ठंडा किया जाता है दोस्तों, रेडिएटर के द्वारा। दोस्तों आप सबको पता है पानी स्वयं ठंडा होता है पहले, और ये इंजन को ठंडा करने का काम करता है। जैसे ये इंजन को ठंडा करेगा, करेगा तो ये स्वयं क्या है, गर्म हो जाएगा। पानी को गर्म, गर्म पानी को ठंडा कौन करेगा, रेडिएटर, बाहर से हवा खींचकर वायु के द्वारा दोस्तों। और यही अगर एयर कूलिंग सिस्टम होता तो फिन्स हो, हो जाता दोस्तों। यहाँ फिन्स भी इंजन को ठंडा किसके माध्यम से करते हैं दोस्तों, वायु के द्वारा करते हैं दोस्तों। वाटर जैकेट क्या होता है, वाटर जैकेट में पानी बहता है दोस्तों इंजन में। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या चौबीस, रेडिएटर में पानी कम हो जाने का कारण हो सकता है हेड गास्केट टूटी होना। गास्केट एक प्रकार की जो सील होती है दोस्तों, जो दो दो सीमाओं के मध्य ली जाती है ताकि वहाँ रिसाव न हो, कोर से लीकेज हो जाना, होज पाइप लीक हो जाना, जो मुख्य पानी की पाइपलाइन होती है, तो इसका जो रेडिएटर में पानी कम हो जाने का कारण होगा, मतलब ये सभी है, ऑप्शन करेक्ट है, उपरोक्त सभी इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पच्चीस नंबर, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन में क्या होता है? एंटी, एंटी यानी होता है विरोधी, एंटी यानी होता है दोस्तों विरोधी, इसका मतलब, और फ्रीज, फ्रीज यानी होता है जमना, सॉल्यूशन यानी इसका समाधान। तो जो जमने का, जमने का विरोध करता हो उसका सॉल्यूशन ही क्या होता है, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन। तो इसमें क्या होता है, ग्लिसरीन एल्कोहल, मतलब जो रेडिएटर होता है इसमें ग्लिसरीन और एल्कोहल की मात्रा होती है ताकि जो पानी है वो पानी इसकी जो रेडिएटर की जो दीवारें हैं वहाँ जमे नहीं, जमेगा तो क्योंकि वह बाद में वो ठंडा नहीं हो पाएगा, इसके लिए ग्लिसरीन और एल्कोहल का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट, कि एंटी फ्रीज सॉल्यूशन में क्या होता है, ग्लिसरीन और एल्कोहल, ये दोनों ही क्या है दोस्तों, पेट्रोलियम पदार्थ है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा दोस्तों 26 नंबर, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन का कार्य होता है। एंटी फ्रीज क्या काम करता है दोस्तों? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। एंटी फ्रीज सॉल्यूशन का कार्य रेडिएटर का पानी ठंडा करना, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना, रेडिएटर को पानी देना, उपरोक्त सभी। दोस्तों आपके पास तीन सेकंड का समय अभी मैंने बताया था, इसका उत्तर बताइए कमेंट में। आपका कमेंट आ जाना चाहिए था दोस्तों, आ गया होगा। तो ऑप्शन नंबर जो तीन या ऑप्शन नंबर जो दो है, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना। एंटी फ्रीज सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है? रेडिएटर में पानी जमे नहीं, इसका सॉल्यूशन किया जाता है। और ये एंटी फ्रीज सॉल्यूशन में कौन से दो पदार्थ होते हैं? ग्लिसरीन और दोस्तों अभी बताया था एल्कोहल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जब शीतलन प्रणाली में निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता? जल शीतलन में पंखा, रेडिएटर, हीट सिंक, जल। दोस्तों आपको सबको पता है शीतलन का मतलब ही ठंडा करना होता है, हीट सिंक का क्या मतलब होगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं अट्ठाईस नंबर प्रश्न, जब शीतलन प्रणाली में पानी को किस प्रकार की व्यवस्था से ठंडा किया जाता है? फिन से, वाटर जैकेटों से, रेडिएटर से, उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों यहाँ प्रश्न की भाषा को समझना दोस्तों कि जल शीतलन प्रणाली में पानी को, न कि इंजन को, पानी को किससे किया जाता है दोस्तों? रेडिएटर से। अगर यहाँ पूछा जाता कि इंजन को ठंडा कौन करता तो वाटर जैकेट में बहने वाला पानी, तो दोस्तों ये हो जाता। तो प्रश्न की जो लैंग्वेज है उसको बहुत ही समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ जल शीतलन प्रणाली में पानी को किस, स्वयं पानी जो इंजन को ठंडा करने के चक्कर में क्या है, गर्म हो जाता है, उसको किसके द्वारा किया जाता है? रेडिएटर द्वारा, जिसमें एक पंखा लगा रहता है, वो वायुमंडल से हवा खींचकर क्या करता है, इसको ठंडा करने का काम करता है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना नहीं भूलें दोस्तों। सिलेंडर के चारों तरफ फिन्स बने होते हैं, होने का कारण क्या होता है? वायुमंडल का क्षेत्रफल कम हो जाता है, वायुमंडल का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, सिलेंडर तक वायु नहीं पहुंच पाती, उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट हो जाएगा। वायु वायु का जो क्षेत्रफल है वो आस पास में बढ़ जाएगा तो क्या है, इंजन वो ठंडा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंजन के अधिक गर्म होने का कारण रेडिएटर में पानी का नहीं होना, प्री इग्निशन, वाटर पंप का बंद होना, उपरोक्त सभी। प्रश्न संख्या जो तीस है हमारा, इसका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। जो इंजन अधिक गर्म होगा क्या कारण हो सकता है? या तो रेडिएटर में पानी नहीं है, या प्री इग्निशन मतलब समय से पूर्व उसका क्या है, ईंधन का ज्वलन होना और वाटर पंप का बंद होना। अगर वाटर पंप बंद हो गया है तो इंजन को ठंडा करने का काम कौन करा, इसलिए क्या हो जाएगा, इंजन गर्म हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, रेडिएटर किस धातु के बनाए जाते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तांबा, पीतल, लोहा, ए और बी दोनों। बहुत ही सिंपल है। तीन सेकंड का समय आपके पास, कमेंट में उत्तर दीजिए। आपने उत्तर दे दिया होगा दोस्तों, मैं इसकी आपसे आशा रखता हूं। तो दोस्तों इसका प्रश्न का जो उत्तर है डी हो जाएगा, तांबा और पीतल दोनों, क्योंकि दोनों ही ऐसी धातुएं हैं जिन पे पानी, क्योंकि लगातार पानी बहने से जंग लग सकता है आयरन पे, तो इसलिए तांबा पीतल का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इस पर जंग न आए, और जो पानी है वो इस पर जमता भी बहुत कम है, और जमने अगर जम भी जाता है तो एक एंटी जो सिस्टम होता है सॉल्यूशन, उसका इस्तेमाल कर लिया जाता है दोस्तों।
एंटी फ्री सॉल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से इसमें जमा हुआ जो जल है उस, उसको भी उतार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न हमारा थर्मोस्टेट वाल्व, आप सबको पता है क्या होता है। जैसे ही इंजन को लगता है कि हाँ ये टेम्परेचर बहुत अच्छा है, तो उस स्थिति में थर्मोस्टेट वाल्व का एक तापमान फिक्स होता है, उस तापमान पे क्या होता है वो ओपन हो जाता है और उस तापमान के अकॉर्डिंग है वो इंजन का तापमान को स्थिर रखने का काम करता है दोस्तों। तो इसमें मैं आपको बताऊं, सबसे पहला प्रश्न है थर्मोस्टेट वाल्व खुलता है नंबर एक अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पर, लगभग सौ डिग्री पर, जीरो डिग्री पर, अस्सी डिग्री माइनस पर। तो दोस्तों हमारा जो बत्तीस नंबर प्रश्न है इसका करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, प्रश्न नंबर ऑप्शन नंबर एक कि लगभग 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो थर्मोस्टेट वाल्व है वो क्या हो जाता है, खुला खुल जाता है दोस्तों। नंबर अगला प्रश्न है थर्मोस्टेट वाल्व फिट किया जाता है वाटर आउटलेट में, रेडिएटर के ऊपर, वाटर इनलेट में, वाटर जैकेट में। दोस्तों सबको पता है वाटर जैकेट कहाँ होता है, सिलेंडर के अंदर। तो दो, दोस्तों तैंतीस नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक वाटर आउटलेट में, जहाँ से पानी बाहर निकलता है, जो रेडिएटर होता है इसमें बाहर पानी निकलता है, वहाँ क्या होता है जस्ट थोड़ा सा निकलते हैं बाहर ही क्या होता है थर्मोस्टेट वाल्व लगा होता है। इंजन से पहले और रेडिएटर के बीच में जो थर्मोस्टेट वाल्व लगा रहता है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा चौंतीस नंबर, रेडिएटर को साफ करने के लिए प्रयोग करते हैं reverse flushing, straight flushing, round flushing और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये दोस्तों एकदम सिंपल प्रश्न है, रिवर्स फ्लशिंग जो पानी का जमाव हो गया या कोई अवरुद्ध हो गया कुछ, तो रेडिएटर को साफ करने की जो प्रक्रिया होती है वो कहलाती है रिवर्स फ्लशिंग। फ्लैश, फ्लैश जो नल होता है हमारे बाथरूम में भी होता है, तो आप जानते हैं फ्लशिंग का मतलब होता है धोना या चालू करना, या उल्टा जो पानी है उसको चलाएंगे तो ये रेडिएटर क्या हो जाएगा, साफ हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा पैंतीस नंबर, वायु शीतलन प्रणाली में इंजन को ठंडा करने के लिए का उपयोग किया जाता है। वायु में जो होता है जल का, वायु का, तेल का, उपरोक्त में से कोई नहीं। बहुत ही सिंपल प्रश्न, दो सेकंड का समय, कमेंट में उत्तर दीजिए दोस्तों। आपने दे दिया होगा दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा वायु की जो वायु शीतलन प्रणाली इसमें इंजन को ठंडा किसके माध्यम से किया जाता है, वायु के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा वन मिनट, अगला प्रश्न है हमारा, कुछ गड़बड़ हो रही है, हाँ थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, एक बहु सिलेंडर मतलब एक से अधिक सिलेंडर वाले डीजल इंजन की जल शीतलन प्रणाली में वायुमंडलीय वायु प्रवेश करने के लक्षण क्या है? अतितपन, शीतलन श्लेषीय हो जाता है, शीतलन लाल हो जाता है, शीतलन हरा हो जाता है। दोस्तों इसमें बात हो रही है कि डीजल इंजन होगा, उसमें जो रेडिएटर होगा उसमें पानी होगा, पानी तो अंदर है लेकिन बाहर से अगर वायु भी उसके अंदर चली जाती है तो पानी का रंग कैसा हो जाएगा, तो उस पानी का रंग लगभग हरा हो जाएगा दोस्तों। डीजल इंजन की बात हो रही है कि जो पानी है वो वायु के संपर्क में आने से, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा वो हीट के साथ गर्म होता है, ठंडा होता है, तो उसके बाद में वो क्या हो जाएगा दोस्तों, हरा हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर जो चार है, शीतलन हरा हो जाता है, ये हो जाएगा दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों अगला प्रश्न की बात करें, प्रश्न संख्या इकतालीस है हमारा, दाब युक्त शीतलन प्रणाली में किस प्रकार का रेडिएटर ढक्कन होता है? जो दाब युक्त होता है। शीतलन के लिए बड़े रेडिएटर, खुले शीतलन की अपेक्षा अधिक शीतलक, दाबपूर्ण रेडिएटर ढक्कन जो शीतलक के उबाल को रोके, शीर्ष और सिलेंडर होज पर बड़े जल जैकेट। तो दोस्तों इकतालीस नंबर प्रश्न है हमारा, इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, दाबपूर्ण रेडिएटर ढक्कन जो कि कूलेंट के उबाल को रोक सके, क्योंकि कूलेंट का उबाल बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, अत्यधिक बेल्ट टेंशन से उत्पन्न होती है खटखट की ध्वनि, थपथपाने की ध्वनि, खरखराने की ध्वनि, खटखटाने की ध्वनि। अत्यधिक बेल्ट टेंशन मतलब जो बेल्ट होती है रेडिएटर के फैन को चलाने के लिए, वो क्या अगर एकदम बहुत ज़्यादा खींच दी जाए, टाइट कर दी जाए तो क्या होगा? खरखराने की ध्वनि आएगी दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी है इसका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, इंजन में जल शीतन शीतलन प्रणाली विभिन्न प्रकार की होती है। जल पंप के साथ प्रदत्त जल शीतलन प्रणाली का नाम बताइए। जल पंप के साथ उष्मा साइफोरिक, प्रणोदित संचरण, प्रत्यक्ष शीतलन, अप्रत्यक्ष शीतलन, तो ये होगी प्रणोदित संचरण प्रणाली, इसका उत्तर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आज का ये लास्ट प्रश्न होगा दोस्तों। लंबे चलन के बाद डीजल इंजन का शीतलन कुल्स हो जाता है, तब निम्नलिखित वालों के जरिए प्रसार टंकी से जल का रेडिएटर में प्रदीप्त प्रवाह हो जाता है। तो दोस्तों आप सबको पता है लंबे समय के बाद अगर गाड़ी चल रही है तो डीजल इंजन में जो शीतन है वो शीतन हो जाता है, मतलब जो अंदर ही अंदर एक वायु का कंप्रेशन बन जाता है, तो उसके द्वारा जो वाल्व के जरिए प्रसार टंकी से जल का रेडिएटर में प्रदीप्त जो प्रवाह हो जाता है वो क्या होता है? वैक्यूम, मतलब ऊपर एक क्या हो जाती है, हम सब देखते हैं बहुत ज़्यादा लंबी गाड़ी चलाने के बाद में जब रेडिएटर का ढक्कन खोलते हैं तो उसमें से या तो पानी उछलता है या हवा निकलती है बहुत ही गर्म है, तो उसे निर्वात या वैक्यूम कहते हैं, जो इन रेडिएटर के अंदर स्थापित हो जाता है। तो, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, ये वीडियो अभी पूर्ण हो गया है। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार की रोचक इन्फॉर्मेशन आप सबके साथ में लेकर आऊँगा दोस्तों। तो दोस्तों ये जो वीडियो है आपको पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलें दोस्तों। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।